आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV, ये विशेष कार्यक्रम है क्योंकि इस कार्यक्रम में एक विशेष मेहमान है। वैसे तो बुद्ध धम्म की जो परंपरा है, जो धारा है, वो बहुत वर्षों से बह रही है। 1956 14 अक्टूबर को इस धारा को फिर प्रवाहित किया बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने। जैसे हम सब जानते हैं कि बुद्ध धम्म को एक महासागर कहा जाता है और दुनिया की सारी नदियाँ जहाँ इकट्ठा होती है उसे, उस महासागर को हम धम्म कहते हैं। हमारे साथ इसी धम्म को अपनी वाणी से, अपनी आवाज से दुनिया भर में पहुँचाने वाली भारत की पहली महिला शायरा Seema Patil जी साथ है। सीमा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपकी, बहुत बहुत बधाई, क्योंकि पूरे देश में, अभी तो पूरी दुनिया में वीडियो के माध्यम से और सीधे दर्शकों के साथ जुड़कर आप इस जो परंपरा है, जो हमारे बौद्ध परंपरा है और हमारे जितने भी महापुरुष है, चाहे बुद्ध हो, फुले हो, शाहू हो, छत्रपति शिवाजी महाराज हो, इन सब की जीवनी, इन सब के विचार आप अपनी वाणी से लोगों तक पहुंचाती है।
धन्यवाद। जी।
जब ये वाणी लोगों तक पहुंचाते हैं तो लोगों से कितना प्यार मिलता है आपको?
प्रथम सबको जय जिजाऊ, जय शिवराय, जय क्रांति ज्योति, जय भीम, जय भारत, जय संविधान। आज प्रथम AWAAZ INDIA की तरफ से हमारे सर प्रीतम सर और उनकी सारी टीम का बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद कि हमें एक मौका दे गया, दे दिया आपके चैनल पे बात करने के लिए। सर, अभी आपने जो सवाल पूछा वो तो हम लोग जब सारी टीम हमारी वी द पीपल एक अपना जो प्रोग्राम है पूरा मनोरंजन से प्रबोधन, ये तीन घंटे का जो प्रोग्राम है, तो हमारी कम से कम तीस पैंतीस कलाकारों की टीम है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो हम लोग जब भी विचार मंच पे ये सारे महापुरुषों की जागृत व्यक्ति रेखा है, जीवंत व्यक्ति रेखा है, उनको दिखाते हैं हम लोग, स्टेज पे परफॉर्म करते हैं, तो उसी वक्त एक अभिमान जैसा महसूस होता है।
जी।
और इन्होंने जो भारत के इतिहास में इतना बड़ा जो ये महापुरुषों ने, राष्ट्रमाताओं ने जो कार्य किया है भारत के हर एक नागरिक के लिए, तो ये हम लोग जब सादर करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और इससे सामने बैठे हुए दर्शक प्रभावित हो जाते हैं।
जी।
और जब भी प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है तो ग्रीन रूम में आके मिलते हैं। जैसे कि मैं माता जिजाई सावित्री और माता रमाई का रोल निभाती हूँ मैं, तो आके पहले पैर छूते हैं।
जी।
तो एक अजीब मतलब ऐसे सहारा आता है, मतलब रोमांचकारी वो अनु हाँ जी हाँ जी।
हाँ जी, कांटे आ जाते हैं बिल्कुल।
तो दर्शकों का ये जो अभिप्राय रहता है हमारे लिए, जो भी तीन घंटे में हम लोग सादर करते हैं तो वो आके मिलते हैं और सारा मतलब जो हम लोग इतिहास, जो सत्य इतिहास है, जो अभी तक अपनों से दूर रखा था, मतलब इतिहास में तो सारा कुछ सिखाया नहीं, बचपन में जब स्कूल में पढ़ते थे तो बाबा साहब ने बस खाली एक राज्य घटना अपना संविधान लिखा है इतना ही पता था।
हाँ।
लेकिन जब भी मैं खुद मैंने ये सारे महापुरुषों की जीवन चरित्र पढ़ी तो जाके पता चला कि इनका कार्य तो कितना है।
जी।
पूरी उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपना पूरी ज़िंदगी का एक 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 अनमोल क्षण उन्होंने अपने भारत के लिए इतना दे दिया और ये जो इतना बड़ा संविधान अपने भारत के लिए, वो सारे जाति धर्मों के लिए वो संविधान बना है, कोई एक जाति समाज के लिए नहीं है।
जी।
तो इतना बड़ा कार्य किया है, ऐसे कि जैसे शाहू शाहू जी महाराज है हमारे कोल्हापुर से आते हैं वो, तो उनकी भी जीवन गाथा, चाहे अपने राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले हो, कि जो मैं आज बात कर रही हूँ, तो ये जो शिक्षित होने का अधिकार जिनसे मिला, तो ये सावित्री माई और ज्योतिबा फुले, इनका कार्य, इनका समग्र वांग्मय है, और जो देहाती वो अपने खेती चलाते उनके ऊपर उन्होंने लिखा था वो है हमारे, मतलब सारी ये किताबें पढ़ने से फिर पता चला।
जी।
और फिर हमने हमारे साथ जो हमारे संगीतकार, भारत के सुप्रसिद्ध संगीतकार जॉली दादा मोरे है, हमारे गुरु है विजय कुमार गवई सर, जिनको आप पहचानते, आप उनके भी स्टूडेंट हो, तो ऐसे बहुत बड़े-बड़े लोगों से जो भी जानकारी मिली, जो भी कुछ उन, उनके पास से सीखने के लिए मिला, और बहुत सारे ऐसे कवि हैं अपने समाज में, तो उनके सारे लिखित हुए गीत हम लोग जब भी विचार मंच पे सादर करते तो बहुत अच्छा लगता है और तहे दिल से हम लोग सा, सादर करते हैं।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, ये कहा जाता है कि शायरी करना, पोवाड़े गाना ये तो पुरुषों का काम है और आप एक महिला हैं और <laughs> ये अच्छी बात है कि भारत में आप एकमेव ऐसी महिला है, जो इस तरह से पोवाड़े भी गाती है, शायरी भी करती है। तो ये जो पूरा प सफ़र रहा, तो इसमें क्या अड़चनें आई? क्योंकि ये देश ब बहुत पारंपरिक देश है और किसी लड़की ने इस तरह फेटा प पहन के हाथ में डफ लेके बाहर निकलना और शायरी करना, तो कितनी कठिनाई आई और घर से कितना सपोर्ट मिला आपको?
जी। जी। प्रीतम सर जी, ये जो सवाल है तो ये जब भी मैंने 2002 से ये कला क्षेत्र में मैंने पैर रखा और मेरे ससुर खुद एक बहुत बड़े शाहिर थे, जो महाराष्ट्र से निवृत्ति पवार, जिनका वो गीत है जो काठीनं घोंगडं घेऊ द्या किर मला बी जत्रेला येऊ दे, तो वो जो शाहिर थे उनके वो स्टूडेंट थे।
हम्म। जत्रेला येऊ द्या की अच्छा।
और जैसे मैंने ये शायरी स्टार्ट किया तो आ, उनको बहुत अच्छा लगा था, क्योंकि मैं पहले लोकगीत, लोकनाट्य, हिस्टोरिकल एक्ट वगैरह वो मैं करती थी, जैसे कि छत्रपति संभाजी महाराज का कुछ नाट्य रहेगा और लोकनाट्य लावणी भी मैं खुद गा के प्रेजेंट करती हूँ जी।
हम्म। अच्छा, परफॉर्म करते हैं, अच्छा।
लेकिन जब भी शायरी और ये लावणी, मतलब ये तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल।
शायरी तो एक वीर रस उसमें आता है और लावणी तो एक श्रृंगार रस है उसमें।
जी। बिल्कुल।
तो ये करते वक्त बहुत सीखना पड़ा मुझे।
जी।
और जो हमारे जॉली दादा है उन्होंने बताया मुझे कि ये शायरी प्रेजेंट करना मतलब कैसा प्रेजेंट करना रहता है, ये जो अपने भारत के इतिहास के वीर पुरुषों वीर पुरुषों की वीर गाथा है, शौर्य गाथा है, उसमें सुनाई जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक महिला करी, ऐसे तो बहुत सारी महिलाएं हैं प्रीतम जी, हाँ, लेकिन हाँ, ये बात ये बात सही है।
बिल्कुल करती है, लेकिन इस विचारधारा को प्रमोट करना अपने आप में अलग बात है।
और जैसे कि स्त्री पुरुष समानता जो तथागत भगवान बुद्ध के ये जो धम्म में है कि यहाँ पे कोई भेदभाव है नहीं है, जाति भेद का तो थारा ही नहीं है, तो ऐसे ये धम्म में ये जो स्त्री पुरुष समानता है वो मुझे यहाँ पे ऐसा अभी कोई क्षेत्र नहीं है कि वहाँ पे जाके कोई महिला अभी नहीं है, ऐसे कोई क्षेत्र तो बाकी नहीं छोड़ा है भारत की नारी ने।
हम्म। बिल्कुल।
और ये जो सारा अधिकार मिला है वो संविधान से मिला है, हिंदू कोडविल से मिला है, और ये जो अपनी सावित्री माई फुले, ज्योतिबा फुले, इन्होंने जो अधिकार दिए समस्त भारत के महिलाओं के महिलाओं के लिए उन्होंने जो कार्य किया, तो आ, उनके वजह से आज मैं भी जो इतना दावे से कह रही हूँ, बात कर रही हूँ, ये जो सारे अधिकार उन्होंने दे दिए। और जब भी हम लोग ये वीर गाथाएं सुनाते हैं तो पहला इतिहास पढ़ना जरूरी होता है।
बिल्कुल।
और ये बात सही है कि जो एक पुरुष खड़ा है ऐसा फेटा वगैरह बांध के, और फिर उनको देख के ऐसा लगता था मुझे पहले पहले कि मैं ये कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी, लेकिन हमारे जो संगीतकार है जॉली दादा मोरे, तो उनके नज़र में एक डायरेक्टर है, तो वो बहुत ऐसा चुनते, मतलब मेरे जैसे और 35 कलाकार है कि उनको दादा ने अच्छी तरह से, मतलब जैसे को जैसे हीरे को जवाहिर, हाँ जवाहिर ही चाहिए उसके लिए, तो आ, लेकिन वो पत्थर को भी मूर्त बनाने के लिए वो पत्थर को भी बहुत कुछ सहना पड़ता है।
हम्म। जी। तराशते हैं, बिल्कुल।
तो ऐसे जॉली दादा ऐसा छड़ी लेके बैठते हैं और फिर सिखाते हैं हमारे सारे कलाकारों को। तो आ, करते टाइम बहुत मुश्किलें आ गई। आ, कोई कोई बोलते थे कि ये क्या करती है, इसको आएगा क्या, ऐसा घर से ही शुरुआत थी। लेकिन ससुर मेरे पीछे एकदम अच्छे से सपोर्ट था उनका।
हम्म।
और फिर मेरे हस्बैंड भी, मेरे बच्चों ने भी बहुत, अभी मुझे कहने के लिए गर्व लग रहा है कि मेरे छोटे लड़के अभिषेक पाटिल, तो वो अभी पाँच तारीख को यहाँ पे दीक्षाभूमि में वो भी मेरे साथ धम्म दीक्षा ले रहे हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। इस इस सवाल पर तो आएँगे। एक और अहम मुद्दा यहाँ जुड़ता है कि आप जिस समाज से आती है, एक मराठा समाज है और मराठा समाज बुद्ध के साथ जुड़ना या OBC समाज जुड़ना, बुद्ध के साथ जुड़ना, बाबा साहब के साथ जुड़ना, ये अपने आप में एक कठिन दौर रहता है कि एक स्त्री जो OBC समाज से है वो सारी देवी देवताओं को नकार देती है और बुद्ध, फुले, शाहू, अंबेडकर और छत्रपति शिवाजी के विचारों की राह पर चलती है, तो इसमें कुछ कठिनाई आपको आई है?
जी। OBC समाज सर। जी। बहुत सारी, क्योंकि पहली बात महत्वपूर्ण ये है कि जैसे जैसे किताबें पढ़ी जाती है ये महापुरुषों की, तो वैसे वैसे वो हर एक इंसान, भारत का कोई भी जात समाज से हो, तो उसके मन में, उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिर वो ऐसा था, ये कैसा है, ऐसा वो जो द्विधा मन स्थिति हो जाती है। तो फिर जब भी लॉकडाउन में मैंने बाबा साहब जी ने लिखा था बुद्ध धम्म, वो मैंने लॉकडाउन में दो बार पढ़ी, जो आठ खंड है उसमें।
हम्म। हम्म।
वो पढ़ने के बाद और उसके पहले भी बहुत सारे सवाल मन में उठते थे, लेकिन उसकी उसके जवाब सही से नहीं मिले थे। और जब भी बुद्ध धम्म पढ़ा तो बहुत सारे सवाल अपने आप मिल गए। और फिर मैंने सोचा था, क्योंकि जो समाज से मैं आई हूँ, तो वो समाज से मतलब जो मुझे अभी यही मन से सोचना है, दिल से सोचना है कि जो मुझे सत्य सत्य, जो मुझे सही लगा, जो मेरे क्वेश्चन का आंसर मुझे मिला, तो वो मैंने आ, मेरे मन में जो सवाल उठते थे उसका आंसर मुझे खुद ही मिला। जैसे भगवान बुद्ध ने कहा है कि अत्तदीप भव, हर एक इंसान में, भारत या विश्व भर में, क्योंकि ये धम्म तो अपने भारत के लिए है नहीं है, वो पूरे विश्व में है, आपको पता है।
हम्म।
लेकिन आ, हर एक इंसान जो ये पृथ्वी पे जन्म लिया है, उसके मन में, आ, खुद के मन में एक आंतरिक शक्ति रहती है, उसको खाली बस ढूंढना है आपको, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल।
तो वो हर एक के मन में आंतरिक एक दीप रहता है, उसको प्रज्वलित किया तो बस आपके सारे सवालों के जवाब उसमें मिल जाते हैं। हर दिशा का, हर दिशा आपको एकदम स्वच्छ शुद्ध दिखाई दे रही है। बस मुझे ऐसा ही हुआ, मेरे खुद के सवाल के जवाब मुझे मिल गए और फिर मैंने ये तय किया और बस मुझे यही राह पे चलना है, यही राह पे चल के आ, मतलब आ, हर एक इंसान के जन्म से लेके मृत्यु तक जो भी कुछ कठिनाई है, संघर्ष है, जो भी कुछ सुख है, उसके पीछे दुख आने वाले हैं, तो ये हर एक आदमी अपने जन्म से लेके मृत्यु तक का जो जीवन सफर करता है वो भी हंसी हंसी खुशी से सारे संकटों को झेल के, संघर्ष को मुकाबला करके वो वहां तक जो पहुंचता है, तो फिर वो वहां तक अच्छे तरह से पहुंचेगा तो वो तथागत भगवान बुद्ध के पथ पर चलेगा तो ही वहां तक पहुंचेगा, ऐसा लगता
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। आप एक कलाकार हैं, हमारे दर्शक देख रहे हैं और प्रश्न और उत्तर चल रहे हैं।
जी।
लोगों को लगता होगा कि भाई इतनी बड़ी कलाकार को इन्होंने बिठाया और सिर्फ प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कुछ उन्हें सुनने का मौका हम देंगे। जिस तरह से आप, आप पोवाड़ा करते हैं, शायरी करते हैं, तो हमारे दर्शक छत्रपति शिवाजी महाराज हो या शाहू महाराज हो, उनके बारे में आपके मुंह से कुछ सुनना चाहेंगे।
<laughs> सर मराठीमध्ये या
चलेगा, मराठी में चलेगा, क्योंकि आमतौर पर पोवाड़ा जो है मराठी में होता है।
जी <laughs> जरूर। हे जे गीत आहे ते आदरणीय कवी दत्तात्रय पवारांचं आहे आणि या गीताला बऱ्याच व्ह्यूज, लाईक्स, कमेंट्स आणि शेअर झालेलं आहे गाणं आणि ते एक क्रांतिगीत आहे स्वराज्य संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज आणि परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्यावरती.
बिल्कुल।
ते गाणं मी तुम्हाला एक अंतरा ऐकवते. शिवराय आणि भीमराय, कवी दामोदर मोरे यांचे हे शब्द की शिवराय आणि भीमराय हे भारतीय संस्कृतीचे दोन महानायक. विश्व विश्वाला शांतीचा संदेश देणारे तथागत भगवान गौतम बुद्ध, जगद्गुरु संतश्रेष्ठ संत तुकाराम महाराज, संत बसवेश्वर, संत तुकडोजी महाराज, संत गाडगे महाराज, संत कबीरदास, स्वराज्य संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज, स्वराज्याचे दुसरे छत्रपती छत्रपती संभाजी महाराज, आरक्षणाचे जनक छत्रपती शाहू महाराज, लोकशाही साहित्यरत्न अण्णाभाऊ साठे आणि विश्वरत्न परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर अशा या महापरिवर्तनवादी महामानवांच्या चरणी आपण सर्वांनी सदैव नतमस्तक झालं पाहिजे. कवी दामोदर मोरे यांचे हे शब्द की शिवराय आणि भीमराय हे भारतीय संस्कृतीचे दोन महानायक. पराक्रम हे शिवरायांच्या व्यक्तिमत्वाचे सौंदर्य होते तर प्रज्ञा ही डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या व्यक्तिमत्वाचे सौंदर्य होते. शिवरायांची तलवार ही तेजस्विनी होती तर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची लेखणी ही लाखात देखणी होती. दोन्हीही धारदार होत्या. शिवरायांच्या तळपत्या तलवारीनं स्वराज्य खेचून आणलं आणि त्याच स्वराज्याचं रक्षण करणारं भारतीय संविधान विश्वरत्न परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी निर्माण केलं. आणि म्हणूनच आम्ही म्हणतो आणि म्हणूनच या महाराष्ट्राच नव्हे तर भारताचेच नव्हे तर या जगातील सुप्रसिद्ध कवी ज्यांचं नुकतंच निधन झालं आदरणीय प्रताप सिंग दादा दादा बोदडे यांनी हे लिहिलेलं आहे की दोनच राजे इथे गाजले कोकण पुण्यभूमीवर एक त्या रायगडावर एक चवदार तळ्यावर.
बहुत
आणि म्हणूनच असा या महापरिवर्तनवादी महामानवांच्या चरणी नतमस्तक होऊन त्यांना त्रिवार त्रिवार वंदन आणि हा मानाचा मुजरा. एक निळान एक भगवा दाही दिशामध्ये लावी दिवा. एक निळान एक भगवा दाही दिशामध्ये लावी दिवा. एक वाघाचा एक सिंहाचा छावा जिजाईचा तो शिवा जिजाईचा तो शिवा अन भीमाईचा तो भिवा. जिजाईचा तो शिवा अन भीमाईचा तो भिवा. कुळपती छत्रपती भोसल्यांची खान दीन दुबळ्यांची जन राखली होशान. स्वराज्य संस्थापक बहुजन प्रतिपालक छत्रपती शिवाजी महाराजांनी स्वराज्याच्या रक्षणासाठी हाती तलवार घेतली आणि विश्वरत्न भारत डॉक्टर भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी या भारत देशातील विषमता दूर करण्यासाठी हाती लेखणी घेतली. ही देखील काळाचीच गरज होती आणि म्हणूनच आम्हाला दोघेही वंदनीय आहेत. तलवार की वार से कटकट के गिरते गए दुश्मन, कलम की मार से घुट घुट के मरते गए दुश्मन. शिवा ने शमशेर उठा के सारे जालिमों को मार दिया, शिवा ने शमशेर उठा के सारे जालिमों को मार दिया, तो कलम चला कर मेरे भिवा ने सारे जुल्म को ही मिटा दिया, सारे जुल्म को ही मिटा दिया.
वाह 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 वाह।
कुळपती छत्रपती भोसल्यांची खान दीन दुबळ्यांची जन राखली होशान. दाऊनी जगाला प्रताप नवा देऊन जीव इथं गेला तो जीवा. एक वाघाचा एक सिंहाचा छावा जिजाईचा तो शिवा अहो जिजाईचा तो शिवा अन भीमाईचा तो भिवा.
वाह वाह वाह।
जिजाईचा तो शिवा अन भीमाईचा तो भिवा.
क्या बात है, बहुत बढ़िया। थोड़ा सा पर्सनल होते हैं हम। आ, जैसे कि सुनने में आया और आपने अभी कहा कि आने वाली पाँच तारीख को पाँच अक्टूबर अशोका विजयादशमी है और इसी भूमि पर दीक्षा भूमि पर नागपुर की ये नागों की भूमि कहा जाता है।
जी. <clears throat> जी. जी. जी.
इसी भूमि पर 1956 14 अक्टूबर को बाबा साहब ने धम्म दीक्षा दी और आपने भी ये निर्णय लिया है कि आप भी धम्म में विलीन होने वाले हो, बुद्ध धम्म की दीक्षा लेने वाले हो।
बाबा साहब.
ये जो प्रेरणा है कि मैंने, और सिर्फ आप अकेली नहीं तो जैसे आपने कहा कि आपके पुत्र रत्न जो है वो भी साथ में धम्म दीक्षा ले रहे हैं, तो क्या प्रेरणा रही है और आपको क्या लगा कि इस मोमेंट के बाद अब बौद्ध धर्म की दीक्षा लेनी चाहिए?
जी.
प्रीतम सर, ऐसा लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता भारत का पूरा समाज जो भी जाति समाज से है, तो जब भी कोई सवाल उठेगा हर एक इंसान के अंदर तो उसका जो भी कुछ जानना है उसके बारे में, सही गलत जो भी कुछ है, तो हर एक इंसान जब भी वो जानेगा तो वो जागरूक हो जाएगा। और जैसे कि बाबा साहब जी ने खुद कहा था कि वो दिन दूर नहीं कि जब सारा भारत बौद्धमय हो गया था, क्योंकि तथागत भगवान गौतम बुद्ध का जो ये धम्म था ये भारत से नष्ट हो गया था।
भारत बौद्धमय होगा। हम्म। हम्म।
तो जब भी उन्होंने वापस लाया जो भारत में, तो इसीलिए फिर मतलब इसके पूरे जो भी कुछ निर्माता है वो डॉक्टर बाबा साहब जी है, ऐसा लगता है।
उसको रिफॉर्म किया।
है ही ऐसा लगता है नहीं, है ही ऐसा, क्योंकि उन्होंने अगर हमें जो अभी तो जो बुद्धिस्ट समाज से आते हैं जो लोग सारे, तो उनको ये सारा पता ही है।
हम्म।
लेकिन मैंने अभी ऐसा सोचा है कि अभी इसके आगे की सारी जीवनी मेरी, तो ये मैं पूरा बुद्ध धम्म के प्रचार और प्रसार के लिए मेरे श्वास का एक एक कण, मेरे हर एक जीवन का एक एक क्षण मैं ये अपना धम्म का प्रचार और प्रसार करते हुए पूरे भारत के बहुजन समाज से या मराठा समाज या कोई भी भारत का सारा समाज जो इससे अपरिचित है और परिचित है फिर भी वो जानना नहीं चाहता है, वहाँ पे वो राह पे चलना नहीं चाहता है, तो उनको जाके मुझे ये सारा समझाना है, वहाँ पे जाके मुझे उनको प्रबोधित करना है, प्रबोधन करना है।
बिल्कुल। हम्म।
उनके मन में जो भी जितने अंधश्रद्धा है, जो कर्मकांड है, जो भी कुछ व्यवस्था ये भारतीय मनुवाद ने रच के रचाई थी, वो ज्यादा से ज्यादा मन से दिमाग से निकालने का मैं प्रयास करूंगी मेरे जीवन का अंतिम क्षण तक।
हम्म, हम्म।
सर
बिल्कुल बिल्कुल, आपको बहुत बधाई, बहुत बहुत मंगल कामनाएं।
thank you.
आखिरी बार, आ, आप महिला है, आप शायरी करती है, पोवाड़ा गाती है, फेटा लगा के स्टेज पर हजारों लोगों को परफॉर्म करती है।
जी, जी।
बहुत सारी महिलाएं हैं जो OBC समाज से है, दलित समाज से है, आदिवासी समाज से है, उनके लिए जरूर आप एक प्रेरणा बनने वाली है।
जी।
आप उनको क्या संदेश देंगी कि आने वाले उनकी भी लाइफ में उन्होंने क्या परिवर्तन करना चाहिए?
सर, अभी अभी 15 अगस्त को अपना अमृत महोत्सव पूरे पूरे देश भर अच्छा से सेलिब्रेट किया गया।
बिल्कुल सेलिब्रेट किया गया, बिल्कुल।
लेकिन अभी भी ऐसा लग रहा है, एक महिला होके मैं बात कर रही हूँ कि अभी भी अपने भारत के हर एक समाज से महिला सुरक्षित है नहीं। कोई भी समाज हो, उसमें मुझे कुछ ऐसा भेदभाव नहीं करना है।
हम्म।
हर एक समाज से, हर एक नारी की अंदर से एक कुछ तो एक अवहेलना है कि वो बोल नहीं पा रही है।
हम्म।
कोई कोई ऐसी महिला है कि वो मन से के मन अंदर ही अंदर घुटी जा रही है, वो नहीं बात नहीं कर पा रही है।
तो फिर ऐसा कहाँ है कि ये स्वतंत्रता मनाई जा रही है, लेकिन नारी के लिए ऐसा पूरा स्वतंत्रता देश है नहीं है। देखो, आदिवासी समाज से हो या कोई शोषित पीड़ित वंचित समाज से कोई महिला हो तो अभी भी अत्याचार चालू है।
हाँ।
छोटी बच्ची हो या बड़ी औरत हो, किसी को नहीं छोड़ते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि भारत के हर एक महिला ने अपनी अगर छोटी बच्चियाँ हो तो उनको छोटे बचपन से ही उनको, चाहे वो जूडो कराटे का प्रशिक्षण उसको सिखाना चाहिए, चाहे वो जिजाऊ के जैसे तलवारबाजी हो वो सिखानी चाहिए। हर एक महिला को अपने आप को स्वतंत्र, अपनी जो सुरक्षा है वो खुद को निभाने आनी चाहिए।
बिल्कुल।
इसीलिए खुद का बचाव खुद करो और अपनी आने वाली पीढ़ियाँ को ऐसा संगठित और ऐसे शक्तिशाली बना दो कि किसी की नजर नहीं ऐसी होनी चाहिए। बस।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और ज्यादा से ज्यादा देखो, ये भारतीय मनुवाद ने ये आ, हजारों साल से स्त्री को, महिला को गुलाम करके ही रखा था, चाहे वो क्रिश्चियन हो, ब्राह्मण हो, मराठा हो, कोई भी जात धर्म से हो, हजारों साल भारत की नारी गुलाम ही थी। अठारह सौ अठारह सौ अड़तालीस में, फोर्टी एट में, अठारह सौ, तो ये अपने क्रांतिबा ज्योतिबा फुले और सावित्री माई ने अपना शिक्षित होने का जो अधिकार दिया, वो जो पहली स्कूल खोली थी पूना में, तो तभी जाके आ, मतलब ऐसी बहुत सारी महिलाएँ और डॉक्टर बाबा साहब जी ने वही मंदिर में अपना सुवर्ण कलश बांधा था।
हाँ।
और हर एक नारी, जैसे कि शर्वरी गोखले कलेक्टर हो गई, मालती तांबे वैद्य शासन की ज्येष्ठ हो, सचिव हो गई, किरण बेदी को मैगसेसे अवार्ड मिला, तो ये सारे जो हक अधिकार मिले, शिक्षित शिक्षित होने का जो अधिकार मिला, तो ये सारे महापुरुषों की देन है, राष्ट्रमाताओं की देन है, वो हर एक नारी ने कभी नहीं भूलनी चाहिए।
जी, जी, जी।
और ज़्यादा से ज़्यादा ये महिलाओं को ही ये जो मनुवादी व्यवस्था रहता है या कर्मकांड, ये जो भी कुछ रहता है ना, तो महिला ये खुद पसंद करती है ये करने के लिए।
हम्म।
तो महिला महिला को पहले ये समझना चाहिए कि मैं क्या कर रही हूँ, वो जैसा करेगी वैसे ही जाके उसका आगे वाली वो पीढ़ी करेंगी।
हम्म। पीढ़ी करेगी।
तो ये हम लोग का प्रयास है कि भारत के पूरे महिलाओं को जो हम लोग प्रोग्राम करते हैं, जो विचार मंच से हम लोग इनकी विचारधारा जो स्टेज पे परफॉर्म करते हैं, तो इससे हम लोग महिलाओं को ज्यादा प्रेरित करते हैं। क्योंकि सर, प्रीतम सर, एक घर की एक महिला परिवर्तित हो जाएगी तो पूरा घर परिवर्तित हो जाएगा, ऐसा हमें लगता है और ये सही बात है।
घर परिवर्तित हो जाएगा।
इसीलिए ज्यादा से ज्यादा महिलाओं को परिवर्तित करके ये धम्म के पथ पर चलने के लिए हम लोग प्रयास करेंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। आखिरी दौर में है, आप धम्म के पथ पर चली है, 5 अक्टूबर को आप धम्म दीक्षा लेने वाली है।
जी। जी जी।
आप, आप जब बुद्ध को नमन करती है, वंदन करती है स्टेज पर, तो किस तरह से करती है, आ, हमारे दर्शक उसे सुनना चाहेंगे।
आ, सर एक जो जॉली दादा के भाई है विद्रोही कवि है वो विवेक मोरे इनकी जो एक कविता है जो मैं हर विचार मंच पे सादर करती लेकिन वो मराठी में है।
जी। जी। हाँ हाँ। बिल्कुल। चलेगा।
<laughs> ठीक आहे. आदरणीय विवेक मोरे सरांना या कवितेच्या माध्यमातून मानाचा मुजरा करते. या ठिकाणी आज पुन्हा एकदा आवाज इंडियाच्या सर्व टीमचे हार्दिक आभार मानते. प्रीतम सर आणि त्यांची टीम आणि नागपूरच्या सर्वच परिवारांचं सर्वच आमच्या आदरणीय बंधू भगिनींचं. आणि विवेक मोरे वरळी मुंबई इथून त्यांची कविता या ठिकाणी सादर करते. तू देव नव्हतास देवाचा पुत्र नव्हतास आणि देवाचा प्रेषितही नव्हतास. तू तर केवळ मानवतेशी नातं सांगणारा एक प्रबुद्ध मानव होतास. आणि म्हणूनच हे तथागता मी तुझा स्वीकार केला. शरसंधानाने विवळ झालेल्या पाखराला तू जेव्हा जीवनदान the less तेव्हा तुझ्या नयनामध्ये तुडुंब भरलेला करुणेचा समुद्र मी पाहिला. रोहिणी नदीच्या वादंगावरून तू जेव्हा सर्वस्वाचा त्याग केलास तेव्हाच तुझं आणि माझं नातं अधिक दृढ झालं. तू जेव्हा काषाय वस्त्र धारण करून त्या बोधी वृक्षाखाली ध्यानस्थ बसलास तू जेव्हा काषाय वस्त्र धारण करून त्या बोधी वृक्षाखाली ध्यानस्थ बसलास तेव्हा तुझ्या ओठावर उमटलेलं आश्वासक स्मित हास्य माझ्या भरकटलेल्या आयुष्याला एक शाश्वत किनारा देऊन गेलं. तू चालत होतास. तू चालत होतास आणि कित्येक वाट चुकलेल्यांना दिशा दाखवत होतास. तू चालत होतास आणि कित्येकांच्या पायाखालचे खाच खळगेही दाखवत होतास. तू चालत होतास आणि कित्येक अंगुलीमाल सुबुद्ध मानव बनत होते. तू चालत होतास आणि कित्येक आम्रपाली अंधारातून प्रकाशाकडे येत होत्या. तरीही तू चालत होतास चालत होतास. एका प्रबुद्ध मानवांच्या जथ्थ्याला घेऊन एका सम्यक मार्गावरून राजमहालाकडे विशाल मनोऱ्याकडे भव्य प्रासादाकडे पाठ करून तू चालत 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 जेतवनातून काट्या कुट्यातून चालत जेव्हा माझ्या गाव कुसाबाहेरील झोपड्याबाहेर येऊन उभा राहिलास आणि माझ्या हृदयामध्ये एक मंत्र रेखाटलास. आणि आता आता मी सुद्धा त्याच प्रबुद्ध मानवांच्या जथ्थ्यात सामील होऊन अंधारातून प्रकाशाकडे येण्यासाठी चालते आहे. आणि आता माझ्या सुद्धा शरीराच्या प्रत्येक श्वासाश्वासात माझ्या शरीराच्या प्रत्येक अणुरेणूत माझ्या शरीराच्या प्रत्येक रक्ताच्या थेंबा थेंबात मला फक्त आणि फक्त तुझ्याच मंत्राचा उद्घोष माझ्या कानी ऐकू येतोय. अत्तदीप भव अत्तदीप भव अत्तदीप भव.
वाह वाह वाह।
और आखिर में कहना चाहती हूँ सर कि यूँ तो मैं सर झुका लूँगी तेरी उस पत्थर की मूरत के सामने, यूँ तो मैं सर झुका दूँगी तेरी उस पत्थर की मूरत के सामने, लेकिन बाद में कैसे आँख मिलाऊँगी उस महामानव से मैं, बाद में कैसे आँख मिलाऊँगी उस महामानव से मैं, जिसने मुझे सर उठा के जीना सिखाया, जिसने हमें सर उठा के जीना सिखाया।
बिल्कुल। क्या बात है, क्या बात, क्या बात है, जिसने हमें सर उठाकर जीना सिखाया। ये थी सीमा ताई पाटिल, जो कि भारत की पहली महिला शायरा है। और ख़ास बात है कि इस पूरे मोमेंट का ये सार है कि आने वाली पाँच तारीख को अक्टूबर महीने में 2022 में वे स्वयं उनके पुत्र रत्न के साथ धम्म दीक्षित होने वाली है, इस धम्म के प्रवाह में विलीन होने वाली है। और जिस तरह से उन्होंने कहा कि आखिरी सांस तक, जीवन के आखिरी क्षण तक इस बुद्ध फुले शाहू अंबेडकर विचारधारा का प्रसार और प्रचार वे करते रहेगी। बहुत बहुत मंगल कामनाओं के साथ सीमा ताई आपने वक्त दिया, आपके आने वाले सारे जीवन को हमारे तरफ से बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत मंगल कामनाएं।
Thank you so much, thank you so much.
आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV.